हे गाइस, तो स्वागत है आपका Captain B2 के चैनल में, जहां आज हम बात करने वाले हैं एक्चुअल रीजन की कि क्या वजह थी जिसके वजह से यहां पर Nexus Event हुआ था, जिसको TVA वालों ने नोटिस कर लिया था, जो कि नॉर्मल कर्व नहीं बल्कि एक स्ट्रेट लाइन के जैसा था। प्लस पॉसिबल रीजन जिसको मैंने शायद तक पहले भी बताया था कि क्यों TVA के अंदर मैजिक काम नहीं करता है, एंड वहां पर अगर मैजिक काम नहीं करता है तो क्यों लोकी अपने Frost Giant वाले रूप में नहीं आया, जो कि उसका असली रूप है। एज ओडिन ने उसको बचपन में ये एसगार्डियन लुक दिया था, वो भी अपने एन्चेंटमेंट या फिर कहें मैजिक से। और तो और मानव इतिहास में शायद तक पहली बार मेरा एक फ्रेंड जो कि सुपर हीरोज का उतना बड़ा भी फैन नहीं है, उसने एपिसोड 4 की एंडिंग देखने के बाद मेरी वीडियो देखी और उसने पर्सनली कॉल करके मुझे कहा कि मैंने भले ही टाइटल में every Loki Explained कहा हो, लेकिन वीडियो में उसको प्रॉपरली कवर नहीं किया है। सो इस वीडियो में मैं उस चीज़ को फिर से कवर करने वाला हूं विथ एडिशनल इंफॉर्मेशन, जैसे कि classic loki का इस बैक का राज क्या है। तो वरी not, इस वीडियो में मैं आपको कई सारी नई बातें भी बताऊंगा। इस बार मैं सिर्फ boastful loki का नाम नहीं लूंगा, बल्कि ये कौन हो सकता है वो भी बताऊंगा, और ये Alligator Loki किस पॉसिबिलिटी को एमसीयू के अंदर खोल रहा है उसको भी डिस्कस करूंगा। टाइम स्टैम्प आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तो शुरुआत करते हैं Nexus Event से, जो कि इन दोनों के बीच में बढ़ते हुए प्यार से हुआ था, जिसमें मेनली अपना ही लोकी इन्वॉल्व था, क्योंकि उसके ही अंदर की फीलिंग्स बढ़ रही थी, ना कि सिल्वी की, क्योंकि लास्ट एपिसोड में ही सिल्वी ने बताया था कि उसका ऑलरेडी एक प्यार है। एंड जब आप किसी से प्यार करते हो तो उसके बचाने के लिए कुछ भी करते हो, एंड उसको खोने के बाद का आलम क्या होता है वो भी आप समझ ही सकते हो। एज वांडा विजन इसी चीज के ऊपर बेस्ड था। सो मे बी जिस तरह वांडा विजन में विजन को खोने के बाद से वांडा का मेंटल breakdown हुआ था और उसने अनजाने में ही रियलिटी को बदल दी थी, वैसे ही हो सकता है कि आखिरी लम्हों में लोकी भी अनजाने में कुछ ऐसा करता जिससे लैमेंटिस तबाह होने से बच जाता। एंड ये चीज ऑफ कोर्स वांडे के जैसे ही अनजाने में ही होती, क्योंकि अगर वो जानबूझकर ये कर सकता था तो वो सिल्वी के साथ बैठकर यहाँ पे गुफ्तगू नहीं करता, बल्कि उसको ठीक करने में लगता। In short power of love से वो लेमेंटिस को हैंडल कर लेता, बट कैसे करता दैट्स अनक्लियर। एंड यही अनक्लियर चीज से मेन मास्टरमाइंड डरता है, क्योंकि उसके बनाए गए मशीन ने इस चीज को इतनी जल्दी डिटेक्ट कर लिया, जो कि आप इस ग्राफ से बता ही सकते हो, जहां पे नॉर्मली टाइमलाइन के ग्राफ टेढ़े मेढ़े होते थे, ये बिल्कुल भी स्ट्रेट रेड लाइन की ओर जा रहा था। विश्वास कि लोकी के पास अभी भी ऐसे कोई ट्रिक्स हैं जो कि हमें नहीं दिखाया गया है, जो कि हो सकता है कि लास्ट के दो एपिसोड के लिए बचा के रखा गया हो। अब बात करें कि TVA के अंदर तो मैजिक काम नहीं करता है, तो लोकी अपने नॉर्मल लुक में कैसे था, क्योंकि उसका ये नॉर्मल लुक ओडिन के मैजिक के वजह से था, जो कि उसने उसको बचपन में दे दिया था जब वो Frost Giant के जैसा दिख रहा था। तो ऐसे में मैं आप लोगों को अपने प्रीवियस वीडियो में कही गई एक बात को याद दिलाना चाहूंगा, जो कि मैंने स्पेकुलेट किया था कि हो सकता है कि TVA के अंदर कहीं पर रूइंस कार्व कर दिए गए हैं, जो कि शायद तक हम लोगों ने इस एपिसोड के अंदर इस नकली टाइम कीपर्स के पीछे बने हुए देखे हुए हैं, जिसके वजह से कोई भी यहाँ पर मैजिक यूज नहीं कर सकता सिवाय उसके जिसने इस चीज को यहाँ पे कार्व किया है या की है। एंड रूइंस कार्व करने से सिर्फ उसकी मैजिक काम करती है, ये बात तो सही है, लेकिन इससे दूसरे की मैजिक बेअसर हो जाती है ऐसा नहीं है। और यहाँ पे बेअसर हो जाती है इससे मेरा मतलब ये है कि जिस तरह वांडा ने वेस्ट व्यू को अपने अंदर काबू में लिया था तो वो उस पल मिट नहीं जाता है जब वो अगाथा के कैद में थी। मतलब कि जो मैजिक हो चुका है वो तो रहेगा ही, लेकिन उस रूइंस के अंदर जाने के बाद से वहां कोई मैजिक काम नहीं करेगा। सो आई होप मैंने इस चीज़ को यहाँ पे क्लियर कर दिया है। मैं अभी भी श्योर नहीं हूँ कि ये जो हमें यहाँ पर दिखाया जा रहा है टाइम कीपर्स के पीछे में, ये असल में रूइंस हैं या नहीं है, ये बस अजम्पशंस है, क्योंकि सबसे पहली बार हमें रूइंस Eye of agamotto के साइड में दिखाया गया था, जो कि एक बहुत ही माइन्यूट डिटेल था जिसको किसी ने भी नोटिस नहीं किया था। लेकिन जब मार्वल ने इसको अपने ऑफिशियल हैंडबुक में मेंशन किया था तो मैंने आप लोगों को अपने एक फैक्ट सीरीज में बता दिया था। Plus movie and series watcher को तो वांडा विजन में ही पता चला कि ये रूइंस वाला लोचा है क्या। सो फैक्ट सीरीज जरूर चेकआउट करें, क्या पता आपको उसमें कुछ नया पता चल जाए। अब आते हैं सारे लोकीज के ऊपर जो हमें अभी तक शो में दिखे हैं। सो सबसे पहले ये Boastful Loki आता है, जो कि लोकी एंड थॉर का मिक्सचर लग रहा है, जैसे सिल्वी लॉफी डॉटर, सिल्वी लस्टन और लोकी का मिक्सचर है, क्योंकि ये बोस्ट करने वाला एटीट्यूड आमतौर पे किंग के पास ही होता है और थॉर के अंदर ये कूट कूट के भरा हुआ है, जो कि आप थॉर वन में उसके अनवर्दी होने से पहले देख सकते हैं। प्लस हैमर का अलग चस्का, तो आप समझ ही रहे हैं कि इशारा किधर जा रहा है। अब मे बी उसके यूनिवर्स या टाइमलाइन में जुगाड़ से ही चीजें बनती है, जिसके वजह से उसने कुछ कुछ जोड़कर ही ये हैमर बनाया है, या फिर खुद को थॉर से कम ना समझे इसलिए उसने उसी का एक रेप्लिका बनाने की कोशिश की है, जो कि कुछ इस तरह दिखता है। इसके बाद मैं क्रेडिट्स के अंदर गया, क्योंकि अगर Boastful Loki कॉमिक से उठाया गया है तो उसके आर्टिस्ट को क्रेडिट दिया होगा, और यहाँ पर स्पेशल थैंक्स के अंदर दो नए आर्टिस्ट का नाम जुड़ा था, जो कि था मैट फ्रैक्शन और पास्कल फेरी, और इन दोनों का कंट्रीब्यूशन माइटी थॉर की सीरीज में था, जो कि 2010 से 2012 तक चली थी, जिसमें मुझे एक पैनल मिला जहां पर हम एक ब्लैक थॉर को देख सकते हैं विथ हैमर, जो कि आई गेस फीमेल है, और हो सकता है कि इसी ब्लैक थॉर को अपने लोकी के साथ मर्ज करके इस कैरेक्टर को बनाया गया है। लेकिन एक्चुअल रीजन कि इन दोनों आर्टिस्ट को यहाँ पे क्रेडिट दिया जा रहा है वो इसलिए क्योंकि माइटी थॉर इशू फोर के अंदर kid loki सिर्फ का बाल काटता है, जो कि हमें इस एपिसोड के अंदर भी दिखाया गया। एंड हाँ, मैं क्लियरिफाई कर दूं कि लास्ट वीडियो में मैंने बोला था कि ये नॉर्स माइथोलॉजी का रेफरेंस है, जो कि था भी, जिसमें लोकी लेडी सिफ का बाल काटता है और अल्टीमेटली एंड में म्योनिर का निर्माण हो जाता है। वेल, इसके अलावा जैसा कि मैंने बताया कि ये सीरीज एजेंट्स ऑफ एसगार्ड से काफी ज्यादा इंस्पायर्ड लगती है, तो उसमें भी एक ब्लैक कैरेक्टर था जिसका नाम था सिगर्ड। हाँ हाँ, वही सिगर्ड जिसने ट्रूथ स्वॉर्ड को सबसे पहले यूज किया था, एंड मैंने उसके बारे में लोकी स्वॉर्ड वाले वीडियो में बताया भी था। एज सिमिलर स्वॉर्ड हमें ट्रेलर में देखने को मिला भी है। मे बी ये लोकी और सिगर्ड का मिक्सचर हो सकता है, क्योंकि वो भी एक बहुत ही प्राइडफुल कैरेक्टर था। अब ये Boastful Loki किसके कॉम्बिनेशन से बना है ये तो उसके नाम आने पे पता चल जाएगा। जैसे हम लोगों को लेडी लोकी के बारे में पता चला था जब हमें पता चला कि इसका नाम सिल्वी लॉफी डॉटर है, जो कि असल में सिल्वी लस्टर्न और लोकी के मिक्सचर से बनाई गई है। अब आते हैं Alligator Loki के ऊपर, जो कि हो सकता है कि थॉर को फ्रॉग बनाने की कोशिश कर रहा था, बट गलती से उसने खुद को ही एलिगेटर बना दिया, जिसके बाद से वो इसको रिवर्स नहीं कर पा रहा था और यही चीज उसको वेरिएंट बना दिया। या फिर ऐसा हो सकता है कि जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि ये एक ऐसे यूनिवर्स से बिलोंग करता है जहां पे सारे सुपर हीरोज एनिमल्स है, जैसे कि हम लोगों ने स्पाइडर वर्स में देखा हुआ है कि एक स्पाइडर हैम है। इसके अलावा मे बी ये एक बहुत ही बड़ा क्लू हो सकता है जो रूमर्स आ रहे थे थॉर लव एंड थंडर से कि हमें उसके अंदर थ्रॉग दिखने को मिल सकता है, उसमें थोड़ी सी सच्चाई हो। As Gorr the God Butcher को हराने के लिए पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर तीनों थॉर लगे थे and Thor love and thunder के अंदर देखे तो उसमें अपना थॉर विद स्टॉर्म ब्रेकर है और Jane Foster as mighty Thor है विथ म्योनिर फिक्स्ड। तो ऐसे में तीसरा थॉर का जगह ये थ्रॉग ले सकता है। पहले ये थ्रॉग वाला रूमर्स बहुत ही ज्यादा वाइल्ड लग रहा था, बट टाइका वाइटिटी के होते हुए ये मुमकिन हो सकता है। प्लस जब Alligator Loki हमें दिखाया जा सकता है तो थ्रॉग क्यों नहीं। वैसे भी लोकी की सबसे बड़ी ताकत उसके वर्ड्स एंड मिसचिफ है, तो I think ये एलिगेटर भी बोलता होगा जैसे कि स्पाइडर हैम बोलता था।
क्या हाल है?
इस दुनिया में जानवर बात तो करते हैं ना, वरना मुझे देखकर बेहोश हो जाएगा।
अब आते हैं kid Loki and classic Loki के ऊपर, क्योंकि बॉस वो दो लोकी ऐसे हैं जो कि सेक्रेट टाइमलाइन वाली थ्योरी को अभी भी एग्जिस्टेंस में रखने का कारण बन सकती है। एज कॉमिक्स के अंदर classic Loki सेंट्री के हाथों मरने के बाद से सेम यूनिवर्स में ही एज kid Loki आता है, ना कि दूसरे यूनिवर्स में जैसे कि ये दोनों लग रहे हैं, बट सीरीज के लिए वो इसको चेंज कर ही सकते हैं। Kid Loki के बारे में मैं क्या ही कहूँ, एज वो अपने पिछले जन्म में जितने भी पाप किया था उनका पश्चाताप करने के लिए इस जन्म में सिर्फ अच्छे ही काम करता था, लेकिन पुराने लोकी का एसेंस इसके ऊपर टेक ओवर कर लेता है और उसके इस अच्छाई को मार देता है। फिर वो बुरा बनने के रास्ते में जा ही रहा होता है, लेकिन इस बार Kid Loki का एसेंस उसे हर बार गिल्ट फील करवा देता है, जिसके बाद से वो ऑल मदर्स के साथ डील करता है कि मैं तुम्हारे लिए काम करूंगा और बदले में तुम मेरे पापों को एग्जिस्टेंस से मिटा दोगी। लेकिन जब थॉर को पता चलता है कि पुराने लोकी के एसेंस ने Kid Loki को मार दिया है और उसके बॉडी के ऊपर कब्जा कर लिया है, तब वो उसकी बहुत ही गंदी धुनाई करता है और इसी धुनाई के वजह से ही उसका एक मुकुट का सींग टूट जाता है। एंड ये टूटा हुआ सींग की बात मैंने यहाँ पे इसलिए की क्योंकि सिल्वी के मुकुट का एक सींग मिसिंग था। सिल्वी के बारे में तो ऑलरेडी बहुत बात हो चुकी है, तो बचता है classic Loki. तो ये तो ऐसे कॉमिक्स में बहुत ही पावरफुल था, एंड अपने थॉर को हेड ऑन मैच कर देता था। बट शो के लिए आई गेस इसको एक सठियाया हुआ बुढ़ा के जैसे और कॉमिक काउंटर पार्ट जितना पावरफुल नहीं दिखाया जाएगा, क्योंकि अगर वो उतना पावरफुल होता तो ये सब अकेले ही हैंडल कर लेता। प्लस इसके पास एक बैग देखते हैं जो कि bottomless magic bag of safe keeping लग रहा है, जिसके अंदर एक पॉकेट डायमेंशन है जहां वो अपना सामान छुपाता है। ये बेसिकली एक जस्टिफिकेशन था कि पुराने ज़माने में जब लोकी कंजुरेशन करता था और चीज़ों को गायब करता था तो वो उनको कहाँ भेजता था, लेकिन मॉडर्न ज़माना आते आते इस चीज़ को हटा दिया गया, बट कॉमिक एक्यूरेसी को मेंटेन करने के लिए उसको यहाँ पे दिखाया जा रहा है। एंड पता नहीं सीरीज में इसको किस तरह यूज़ किया जाएगा। एंड ये पहला कैरेक्टर था कॉमिक्स के अंदर जिसको रोकने के लिए एवेंजर्स की टीम फॉर्म हुई थी, जिस तरह मूवीज के अंदर भी लोकी को रोकने के लिए एवेंजर्स की टीम बनी थी। तो हो सकता है कि एवेंजर्स टावर को जो क्लासिक लोकी के साइड में दिखाया गया हो वो जानबूझकर दिखाया गया हो इस चीज को रेफरेंस आउट करने के लिए। सो गाइस, आज के इस वीडियो से आपको कुछ नया पता चला या नहीं चला, आप हमें कमेंट सेक्शन के जरिए ज़रूर बताइएगा। इसके अलावा अगर कोई ऐसी चीज़ है जो कि इस वीडियो में होनी चाहिए थी लेकिन मैंने उसे नहीं बताया, तो आप उसको कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। इफ़ पॉसिबल मैं उसे आने वाले किसी वीडियो में बता दूंगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसके बारे में पता चले। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और पुराने हैं तो प्लीज़ चेक कि आपने बेल आइकन दबाया है या नहीं। अगर आपने दबा दिया है तो वेल एंड गुड, और अगर आपने नहीं दबाया है तो उसे दबा दे ताकि जब भी हम कोई वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन आपको जाए। इसके अलावा हमारे चैनल का एक छोटा सा मोटो है जो कि है लोगों की मदद करे, अपना ख्याल रखे एंड कीप मूविंग फॉरवर्ड का रेट लगाकर आगे बढ़ते रहें। Thank you for watching this video, stay tuned.